Arsh news की सारी खबरें आप तक।
शकरपुर की एआरएससी क्राइम टीम ने उत्तराखंड के मसूरी से एक चोर को गिरफ्तार किया, तीन लाख बानवे हजार रुपये बरामद किए। एआरएससी क्राइम ब्रांच के डीसीपी रोहित मीना ने शनिवार शाम मीडिया को बताया कि 8 जून को लक्ष्मी नगर थाना क्षेत्र में एक घर के अंदर एक चोरी की गई थी, जिसकी एफआईआर दर्ज की थी लक्ष्मी नगर थाने ने, जिसकी प्राथमिक संख्या नंबर तीन सौ अट्ठाईस बटा बाईस धारा 380 और चार सौ चौवन के तहत मामला दर्ज किया था, जिसमें शिकायतकर्ता ने कंप्लेंट लिखी थी कि 27 लाख रुपए और आधा किलो सोना के आभूषण चोरी हो गए, जिसके बाद मामला दर्ज किया था और मीडिया में भी ये हाईलाइट किया गया था। मामले को सुलझाने के लिए एआरएससी क्राइम ब्रांच के डीसीपी के निर्देश पर एक टीम बनाई गई थी। इस टीम का नेतृत्व कर रहे थे अरुण सिंधु और इंस्पेक्टर कुलदीप कुमार, जो कि एसीपी अरविंद कुमार की देखरेख में ये काम कर रहे थे आरोपियों को पकड़ने के लिए। इस मामले में एआरएससी क्राइम ब्रांच की टीम ने काम करना शुरू किया और बहुत सारी तकनीकी और मैनुअल जानकारी इकट्ठी की और घटनास्थल के आसपास के लगे तमाम सीसीटीवी फुटेज का विश्लेषण किया और एक संदिग्ध की पहचान की गई, जिसके बाद 14 जून को हेड कांस्टेबल शशिकांत यादव को गुप्त सूचना मिली कि एक आरोपी साउद, जो कि उत्तराखंड के मसूरी के एक होटल में अपने परिवार के साथ रह रहा है। तभी पुलिस टीम उत्तराखंड के मसूरी पहुंची। इस टीम के अंदर SI Ravindra Chandra, head constable Shashikant, head constable Narendra, head constable Gaurav Tyagi Mussoorie पहुंचे, जहां पर होटलों की तलाशी ली और बड़ी मशक्कत के बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसकी पहचान हुई साउद पुत्र मसूद हसन, उम्र 32 वर्ष, निवासी कूचा ताराचंद दरियागंज का है। आरोपी को गिरफ्तार करके दिल्ली लेके आए, जहां आरोपी से पूछताछ की तो आरोपी ने अपना अपराध कबूल कर लिया और अपने दो साथियों के बारे में भी बताया, जिसका नाम बताया आरोपी ने, पहला नसीम पुत्र रज्जाक जो सीलमपुर का रहने वाला है और दूसरा फरमान पुत्र इस्तकबाल जो रहने वाला कबीर नगर बाबरपुर का है। कहा कि इन दोनों के साथ मिलकर चोरी की थी। बहरहाल एक आरोपी को उत्तराखंड के मसूरी से गिरफ्तार कर लिया है, बाकी दो आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है। आरोपी के घर से तीन लाख बानवे हजार रुपये बरामद किए हैं, एक जोड़ी सोने की झुमकी भी बरामद की है, जिसके बाद आरोपी से पूछताछ करने के बाद जो दोनों आरोपी अभी फरार हैं, उनको भी पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है।